नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं, आज से शुरू हुआ होलाष्टक। आठ दिनों तक भूल कर भी ना करें ये शुभ कार्य। आज से होलाष्टक शुरू हो गया है, जिसके साथ ही कई शुभ कार्यों पर रोक लग गई। अब holi के बाद से ही शुभ कार्य किए जा सकेंगे। दरअसल होलाष्टक से लेकर holi तक के दिनों को शुभ नहीं माना जाता और इस दौरान शुभ कार्य करना शास्त्रों में varjit माना गया है। शास्त्रों के अनुसार होलाष्टक के प्रथम दिन फाल्गुन शुक्ल पक्ष के अष्टमी का चंद्रमा, नवमी को सूर्य, दसवीं को शनि, एकादशी को शुक्र, द्वादशी को गुरु, त्रयोदशी को बुध, चतुर्दशी को मंगल और पूर्णिमा को राहु अपने उग्र रूप में होते हैं। इस दौरान किए गए कामों का फल अशुभ ही साबित होता है। तेईस मार्च से 28 मार्च तक आप हमारे द्वारा बताए गए इन कार्यों को करने से बचें। होलाष्टक के दौरान न करें ये काम। होलाष्टक के दौरान शादी, भूमि पूजन, गृह प्रवेश जैसे कार्य न करें। अगर आप कोई नया व्यापार शुरू करने की सोच रहे हैं तो उसे इस दौरान शुरू न करने में ही आपकी भलाई है। शास्त्रों के अनुसार होलाष्टक शुरू होने के साथ ही सोलह संस्कार जैसे नामकरण संस्कार, जनेऊ संस्कार, गृह प्रवेश, विवाह संस्कार व प्रकार के शुभ कार्य नहीं करने चाहिए। किसी भी प्रकार का हवन यज्ञ भी इस दौरान नहीं किया जाता। नवविवाहितों को इन दिनों मायके में ही रहना चाहिए। अगर आप कोई भूमि लेने की सोच रहे हैं तो अभी न लें, होलाष्टक समाप्त होने पर ही आप लें। होलाष्टक के दौरान करें ये कार्य। होलाष्टक की अवधि के दौरान तप करना अच्छा फल देता है। इस दौरान भक्ति करने से लाभ प्राप्त होता है। होलाष्टक शुरू होने पर एक पेड़ की शाखा काट दे, फिर उसे घर के पास ही जमीन पर लगा दे। इसमें रंग बिरंगे कपड़ों के टुकड़े बांध दे। इसे भक्त प्रहलाद का प्रतीक माना जाता है। फिर जिस जिस जगह पर आप ये पेड़ की शाखा काट कर लगाते हैं उधर ही आप होलिका दहन कर दें। हालांकि इस चीज़ का ध्यान रखें कि उस क्षेत्र में होलिका दहन तक कोई भी शुभ कार्य ना करें। इस दौरान नरसिंह भगवान का पूजन करना शुभ माना जाता है और उनका पूजन करने से हर कामना पूर्ण होती है। होलाष्टक से जुड़ी कथा। कथा के अनुसार हिरण्यकश्यप नामक एक राजा होता है जो कि विष्णु भक्ति के खिलाफ होता है। हिरण्यकश्यप अपने राज्य में किसी को भी विष्णु भक्ति नहीं करने देता था। हालांकि हिरण्यकश्यप का पुत्र प्रहलाद बहुत ही बड़ा विष्णु भक्त था और वह हर समय विष्णु जी की भक्ति किया करता था। उसकी विष्णु भक्ति को छुड़ाने के लिए हिरण्यकश्यप उन्हें बहुत ज़्यादा यातना देते। प्रहलाद को फाल्गुन शुक्ल पक्ष अष्टमी को ही हिरण्यकश्यप ने बंदी बना लिया था। उसे जान से मारने के लिए तरह तरह की योजना बनाई उन्होंने, लेकिन प्रहलाद विष्णु भक्ति के कारण हर बार बच जाते। एक दिन अपने भाई हिरण्यकश्यप को परेशान देख उसकी बहन होलिका ने उनसे कहा कि ब्रह्मा ने मुझे अग्नि में न जलने का वरदान दे रखा है। हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन होलिका से कहा कि वो प्रहलाद को गोद में लेकर अग्नि में बैठ जाएगी। ऐसा करने से प्रहलाद जलकर मर जाएगा और वो बच जाएगी। लेकिन जब होलिका प्रहलाद को लेकर अग्नि में बैठी तो प्रहलाद बच गया और होलिका जल गई। प्रहलाद को इस तरह कुल आठ दिनों तक यातना दी गई थी, इसलिए होलाष्टक के इन आठ दिनों को अशुभ माना गया है और इस दौरान शुभ कार्य करना varjit माना गया है। वहीं होलिका के जलने के बाद हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को मारने की कोशिश की, तब नरसिंह भगवान प्रकट हुए और उन्होंने हिरण्यकश्यप का वध कर दिया। होलाष्टक से जुड़ी दूसरी कथा के अनुसार भगवान शिव की तपस्या को भंग करने के कारण शिव ने कामदेव को फाल्गुन की अष्टमी पर ही भस्म किया था। धूमधाम से मनाई जाती है holi. होलिका के पर्व को पूरे भारत में धूमधाम से मनाया जाता है। कई लोग इस दिन रंग से तो कई लोग फूलों से holi को खेलते हैं। इस दिन राधा कृष्ण की पूजा भी की जाती है और मथुरा के मंदिरों को भव्य तरीके से सजाया जाता है।
अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।